Welcome to the channel RB Fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनबीए का जो फर्स्ट मैच होने वाला है Denver Nuggets versus Indiana Pacers के बीच में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, उसी के साथ साथ फाइनल टीम के लिए आप हमारे telegram चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। telegram चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर लिंक वर्क नहीं करती तो telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven. उसी के साथ साथ अगर इन दोनों टीम की अगर बात करूँ तो लास्ट जो हिट मैच हुआ था इन दोनों टीम में, तो यहाँ पर वो मुकाबला यहाँ पर इजीली यहाँ पर डेनवर नग्स ने यहाँ पर विन कर लिया था अगेंस्ट यहाँ पर इंडियन पेसर्स। और डेनवर नग्स ने अपने यहाँ पर last six out of five matches यहाँ पर इजीली विन किए। उसी के साथ साथ इंडियन पेसर्स की अगर बात करूँ तो six out of two matches यहाँ पर इंडियन पेसर्स ने रिसेंटली अपने विन कर लिए। अगर बात करेंगे प्रोबेबल स्टार्टर दोनों टीम की तरफ से, सबसे पहले डेनवर नग्स, तो डेनवर नग्स की तरफ से पॉइंट गार्ड से आपको जेमुरी खेलते हुए नजर आएंगे। उसके साथ साथ एम कैम्पाजो जो भी जो कि एज अ बेंच प्लेयर खेलेंगे। यम मॉरिस थाई इंजरी की वजह से बाहर है, जे हैरिस बाहर है और यार हैम्पटन ड्यू टू के कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर बाहर है। तो यहाँ पर गार्ड से तीनों प्लेयर खेल नहीं रहे। बाकी पी डॉइजर इन पर ध्यान रखना जो कि यहाँ पर एज अ बेंच प्लेयर खेलेंगे और गार्ड से इनको अच्छा खासा टाइम मिलेगा। डब्ल्यू बार्टन यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यम पोर्टेज जे आर यहाँ से स्टार्ट करेंगे। दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर शूटिंग गार्ड से यहाँ पर यम मॉरिस भी नहीं खेल रहे, जे हॉरिस और आर हैम्पटन यहाँ पर तीनों जो यहाँ पर इनके अच्छे खासे इंपॉर्टेंट प्लेयर थे जो कि बेंच से, और यम मैरिज जो कि यहाँ पर स्टार्ट करते हुए अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहे थे, सभी यहाँ पर आउट हो चुके हैं और उनकी जगह पर डब्ल्यू बार्टन उसी के साथ साथ एम पोर्टेज जे आर इनका यहाँ पर टाइम आपको इंक्रीज होते हुए दिखेगा। बाकी Z nine G as a bench player खेलेंगे, आई आर्टनेस दोनों यहाँ पर बेंच से खेलेंगे। फोर पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है, जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग के लिए भी अच्छे खासे पिक आपको मिल जाएंगे। जो नॉकिस सेंटर से खेलेंगे, बेस्ट एस पी चॉइस आपको मिल जाएंगे अगर आप इनको पिक करते तो यहाँ पर ये प्रोबेबल जो इनकी इस टीम की तरफ से स्टार्टर है आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। बाकी जो फिफ्थ प्लेयर है तो फिफ्थ प्लेयर यहाँ पर लास्ट मैच में पी मिल पी मिला से अपने यहाँ पर स्टार्ट किया था, टेन क्रेडिट के प्लेयर है, लेकिन टाइम इतना अच्छा खासा नहीं मिला था। बाकी आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हो, टेन क्रेडिट के प्लेयर एज स्टार्टर खेलेंगे, जेल के लिए बेस्ट पिक यहाँ से मिल जाएंगे। अगर बात करेंगे इंडियन पेसर्स, तो इंडियन पेसर्स की तरफ से यम ब्रैकडाउन जो कि स्टार्ट करेंगे, उसी के साथ साथ यहाँ पर टीम मैकनॉली यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। रिसेंटली मैचेस बहुत खराब गए, टेन क्रेडिट के प्लेयर है। सिलेवर्टी जो कि स्टार्ट करेंगे, इंजरी की वजह से लास्ट मैच में कमबैक किया होता, ड्यू टू किडनी की वजह से यहाँ पर ये आउट हो चुके थे। Last one two two month यहाँ पर टीम के टीम से बाहर थे। ये प्लेयर बेस्ट पिक आपको यहाँ से मिल जाएंगे। यम रॉकडाउन जो कि लास्ट मैच में इन्होंने यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मेंस किया था और थोड़ा सा सिलेवर्टी को लास्ट मैच में थोड़ा सा कम भी टाइम मिला था, तो जीएल में ध्यान रखना इस प्लेयर पर, बहुत तगड़ा प्लेयर है। उसी के साथ साथ बेस्ट पिक आपको जीएल में मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ इनके यहाँ पर जो यहाँ पर पोटेंशियल है ऑफेंसिव खेलते हैं, उसी के साथ साथ पॉइंट अच्छे खासे शूट करते हैं। और ये हॉलीडे यहाँ से एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे, जो हॉलीडे स्टार्ट करेंगे, डिस हॉबिन्सन स्टार्ट करेंगे, उसी के साथ साथ एम टर्नर यहाँ से आपको एज अ सेंटर से यहाँ पर एज ए स्टार्टर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उसी के साथ साथ ये स्टार्टर, उसी के साथ साथ अगर यहाँ पर जे हॉलीडे या फिर आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे डी मैकडेट, इन दोनों में से कोई एक यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। लास्ट मैच में डी मैकडेट जो है तो यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेले थे, उसी के साथ साथ जे हॉलीडे ने स्टार्ट किया था, लेकिन डी मैकडेट के यहाँ पर परफॉर्मेंस यहाँ पर बेस्ट आया था। ये फाइव स्टार्टर इस टीम की तरफ से आपको देखने को मिलेंगे। अगर बात करेंगे लास्ट मैच का परफॉर्मेंस तो लास्ट मैच के परफॉर्मेंस में यम ब्रॉकडाउन टाइम अच्छा खासा मिला था, टीम मैकलन टाइम मिला था, लेकिन फ्लॉप गए थे। अगर दोनों अगर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देखेंगे तो यहाँ पर यम ब्रैकडाउन twenty thirty five minute खेलकर twenty five point five rebound four assist two six साथ साथ वन स्टील टीम मैकलन टाइम अच्छा खासा मिला था, लेकिन टू पॉइंट वन रिबाउंड और वन असिस्ट दिए थे। और जो हेड टू हेड मैच हुआ था इन दोनों टीम के बीच में तो यहाँ पर यम ब्रैकडाउन का परफॉर्मेंस फ्लॉप गए थे, थर्टी फोर मिनट खेलकर टेन पॉइंट उसी के साथ साथ वन रिबाउंड और सिक्स असिस्ट उन्होंने किए थे। उसी के साथ साथ टीम मैकलिन का ये मैच अच्छा खासा गया था, ट्वेंटी नाइन मिनट खेलकर ten point five rebound four assist उसी के साथ साथ वन स्टील उन्होंने किए थे। बाकी यहाँ से सिलेवर्टी मिल जाएंगे जो कि इनके लास्ट मैच में खेले थे और टाइम इतना अच्छा खासा नहीं मिला था, लेकिन यहाँ पर ये प्लेयर आपको एवरेज यहाँ पर थर्टी मिनट खेलते हुए दिखेंगे और लास्ट मैच में यहाँ पर टाइम फिर भी बढ़िया मिला था, ट्वेंटी सेवन मिनट खेलकर थर्टी पॉइंट सेवन रिबाउंड उसी के साथ साथ टू असिस्ट। और जो हेड टू हेड मैच हुआ था तो वहाँ पर ये खेल नहीं रहे थे, रिसेंटली एक दो मंथ से यहाँ पर आउट हुए। ये हॉलीडे बेस्ट यहाँ पर क्रेडिट स्कोर मिल जाएंगे, फाइव पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है। एवरेज यहाँ पर नाइन टू टेन मिनट इनको मिलते हैं बेंच से। लास्ट मैच नाइन मिनट खेलकर five point one rebound two assist one one steal. जो सेकंड मैच रहा था तो जो हेड टू हेड मैच रहा था यहाँ पर नाइन मिनट खेले थे, थ्री पॉइंट उसी के साथ साथ वन असिस्ट और वन स्टील किया था। और सेकंड मैच में अगर इनको देखेंगे तो ये हॉलीडे को टाइम अच्छा खासा मिला था, फिफ्टीन मिनट खेले थे, उसी के साथ साथ टेन पॉइंट वन रिबाउंड उसी के साथ साथ टू स्टील उन्होंने यहाँ पर किए थे। बाकी यहाँ से सी लेवर्टी आने की वजह से इनको थोड़ा सा यहाँ पर टाइम आपको कम मिलता हुआ दिखेगा, जो कि यहाँ पर जे हॉलीडे यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेलेंगे। लास्ट मैच जे हॉलीडे का फ्लॉप गया है, जे हॉलीडे यहाँ पर खेले थे as a starter thirty two minute खेलकर ten point three rebound two assist उसी के साथ साथ वन स्टील। जो हेड टू हेड मैच रहा था जे हॉलीडे का यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था, ट्वेंटी सेवन मिनट खेलकर ten point one rebound two assist उसी के साथ साथ स्टील आए थे दो। और जो हॉलीडे का जो थर्ड सेकंड मैच रहा था यहाँ पर five point two rebound one assist two six साथ साथ वन स्टील आए थे। नाइन क्रेडिट के प्लेयर है, एज ए स्टार्टर खेलेंगे, ट्राई कर सकते हो। डी सॉबिनसन बेस्ट यहाँ पर पीपी चॉइस आपको मिल जाएंगे। लास्ट मैच अगर डी सॉबिनसन का देखेंगे फोर्टी थ्री मिनट खेलकर twenty two point thirteen rebound ten assist one block उसी के साथ साथ फोर स्टील। जो हेड टू हेड मैच रहा था यहाँ पर ten plus ten point ten rebound ten assist उसी के साथ साथ चार स्टील आए थे। और थर्ड मैच में भी अगर इनका परफॉर्मेंस देखेंगे तो twenty point fourteen rebound eight assist उसी के साथ साथ एक ब्लॉक इनका आया था। स्टील ब्लॉक उसी के साथ साथ रिबाउंड अच्छे खासे करते। बेस्ट यहाँ पर S P P P choice आपको यहाँ से मिल जाएंगे। यम टर्नर सेंटर से खेलेंगे। लास्ट मैच यम टर्नर का इतना बढ़िया नहीं रहा था, बाकी खेले थे यहाँ पर यम टर्नर।
थर्टी मिनट उसी के साथ साथ sixteen point eight rebound two assist four block और वन स्टील। तो ब्लॉक और स्टील से इन्होंने अच्छे खासे DREAM11 पॉइंट देते थे, लेकिन जो हेड टू हेड मैच रहा था तो बेस्ट मैच गया था इनका। ट्वेंटी टू पॉइंट उन्होंने शूट किए थे, ट्वेल्व पॉइंट उसी के साथ साथ थ्री रिबाउंड और वन असिस्ट इन्होंने, वन स्टील इन्होंने किया था। बेस्ट पिक मिल जाएंगे डी मैकडेट जो कि last match as a bench player खेले थे सी लेवर्टी के आने की वजह से, और बेंच से भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था। मैकडेट का ट्वेंटी सिक्स मिनट खेलकर twenty two point four rebound two assist उसी के साथ साथ वन ब्लॉक किया था। डी मैकडेट जो हेड टू हेड मैच रहा था यहाँ पर भी बेस्ट परफॉर्मेंस आया था, ट्वेंटी पॉइंट उसी के साथ साथ फोर रिबाउंड वन असिस्ट और थ्री स्टील इन्होंने किए थे। तो एट क्रेडिट का प्लेयर है, बेंच से खेलेंगे और बेस्ट पिक यहाँ से आपको मिल जाएंगे। अगर बात करेंगे यहाँ पर डेनवर्स की तरफ से, जो कि यहाँ पर प्रोबेबल है कि यहाँ पर आज का मैच भी यहाँ पर यही विन कर लेंगी। जे मोरे पॉइंट गार्ड से स्टार्ट करेंगे, हेड टू हेड मैच में फ्लॉप गए। बाकी यहाँ पर यम कैंपजो टाइम अच्छा खासा मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर तीनों प्लेयर जो है तो गार्ड से आउट हो चुके हैं, तो यम कैंपजो का अच्छा खासा टाइम यहाँ से मिल रहा है, फाइव पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है। लास्ट मैच जो रहा था डेनवर का, तो यहाँ पर जे मोरे खेले थे, यहाँ पर thirty six minute ten point उसी के साथ साथ टू रिबाउंड वन स्टील फ्लॉप गया था। बाकी जो हेड टू हेड मैच रहा था जेमोरे का यहाँ पर ट्वेंटी थ्री पॉइंट उसी के साथ साथ टू रिबाउंड फोर असिस्ट और दो स्टील इन्होंने यहाँ पर किए थे। फिफ्टीन पॉइंट फाइव क्रेडिट के प्लेयर है, गार्ड से खेलेंगे, अच्छे खासे पिक यहाँ से मिल जाएंगे। एफ कैंपजो यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। रिसेंटली मैचेस में एम कैंपजो का अच्छा खासा टाइम मिला है। लास्ट मैच में यहाँ पर ट्वेंटी सेवन मिनट खेले थे, टू पॉइंट सिक्स रिबाउंड जो हेड टू हेड मैच रहा था एफ कैंपजो के लिए, तो एफ कैंपजो इस मैच में यहाँ पर खेल नहीं रहे थे। और जो सेकंड मैच रहा था एफ कैंपजो के लिए यहाँ पर मिले थे twenty minute eight point two rebound four assist. Almost यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अपोनेंट के पास रहने वाले क्रेडिट्स है और यहाँ से मिल जा रहे हैं, प्लस यहाँ पर गार्ड से अच्छा खासा टाइम मिल रहा है इन तीनों प्लेयर के आउट होने की वजह से। बाकी गार्ड से यहाँ पर कोई खेल नहीं रहा है, तीनों भी यहाँ पर आउट हो चुके हैं। बाकी यहाँ से डब्ल्यू बार्टन और पी डॉइजर जो कि यहाँ पर गार्ड से खेले थे लास्ट मैच में, टाइम अच्छा खासा मिला था। बाकी यहाँ से W Barton as a start करेंगे, P Dozier as a bench player खेलेंगे। डब्ल्यू बार्टन लास्ट मैच खेले थे ट्वेंटी थ्री मिनट, उससे ट्वेंटी लास्ट मैच में लिए थे ट्वेंटी थ्री पॉइंट उसके साथ साथ यहाँ पर दिए थे इन्होंने, सॉरी बार्टन खेले थे यहाँ पर last match twenty thirty six minute twenty three point दिए थे, फोर रिबाउंड उसके साथ साथ टू असिस्ट और वन स्टील इन्होंने किया था। पीडवाइजर खेले थे last match twenty three minute five point three rebound उसी के साथ साथ वन असिस्ट वन स्टील। जो हेड टू हेड मैच रहा था डॉइजर का अच्छा खासा टाइम मिला था और परफॉर्मेंस भी बेस्ट आया था, five point three rebound eight assist उसी के साथ साथ वन स्टील टू स्टील और वन ब्लॉक इन्होंने किए थे। उसी के साथ साथ W Barton sixteen point six rebound उसी के साथ साथ वन असिस्ट और वन ब्लॉक इनका आया था। तो दोनों भी यहाँ पर बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे और टाइम अच्छा खासा मिलता है दोनों को भी। बार्टन स्टार्ट करेंगे, फिर डॉइजर एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। पावर फॉरवर्ड से इम्पोर्टेड रिसेंटली मैचेस में अच्छा खासा टाइम मिल रहा है। पी विल्मस लास्ट मैच में एज ए स्टार्टर खेले थे, जेडनिंग पर ध्यान रखना, क्रेडिट्स और मिल जाएंगे, एज ए बेंच प्लेयर खेलेंगे। और अगर लास्ट मैच का अगर परफॉर्मेंस खेले थे M ported J R twenty three minute खेलकर twenty three point eight rebound उसी के साथ साथ यहाँ पर पॉइंट अच्छे खासे शूट करते और जो हेड टू हेड मैच रहा था तो हेड टू हेड मैच में पी पोर्टेज जे को मिले थे thirty eight minute twenty four point eleven rebound one block उसी के साथ साथ टू स्टील उन्होंने यहाँ पर किए थे। बेस्ट पिक मिल जाएँगे बेस्ट पिक मिल जाएँगे। पी मिल पी मिला सब की अगर बात करूँ तो लास्ट मैच खेले थे एज ए स्टार्टर टाइम अच्छा खासा मिला था, लेकिन यहाँ पर डिफेंसिव खेलते five point three rebound one assist one block और सिक्स साथ साथ टू स्टील उन्होंने किए थे। और जो सेकंड मैच रहा था तो सेकंड मैच में खेले थे as a bench player eleven point उसी के साथ साथ सेवन रिबाउंड वन असिस्ट और टू स्टील उन्होंने किए थे। तो इस मैच में यम मॉरिस खेल रहे थे, इसलिए यहाँ पर यहाँ पर पी मिला सब यहाँ पर एज ए बेंच प्लेयर खेले थे। बाकी यहाँ पर यम मॉरिस खेलने रहे तो यहाँ पर पी मिला सब यहाँ से स्टार्ट करेंगे और गार्ड से खेलेंगे, अच्छे खासे पॉइंट ये भी दे सकते हैं। जेल में ट्राई करना, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा कम। बाकी यहाँ से यन जॉकिस twenty five point five credit के प्लेयर है, क्रेडिट थोड़ा सा है, अगर पिक करते हो तो एस पी मस्त है, अगर नहीं करते तो फिर यहाँ पर यम मॉरिस आपको अच्छे खासे पिक मिल जाएंगे। यन जॉकिस के अगर जे सॉरी जेमोरे आपको अच्छे खासे पिक मिल जाएंगे। यम मॉरिस की यन जॉकिस के अगर बात करूँ तो लास्ट मैच खेले थे thirty six minute twenty six point nine rebound उसी के साथ साथ इलेवन असिस्ट। जो हेड टू हेड मैच हुआ था तो हेड टू हेड मैच में यहाँ पर यन जॉकिस खेले थे thirty seven minute twenty point twelve rebound उसी के साथ साथ एट असिस्ट उन्होंने किए थे। क्रेडिट थोड़ा सा है, सेंटर से खेलेंगे और अपोनेंट प्लेयर में भी यहाँ पर सेंटर का प्लेयर अच्छा खासा है, जो कि यहाँ पर यम टर्नर है, जो भी यहाँ पर अच्छे खासे स्टील और ब्लॉक करते हैं। तो यहाँ पर इतना इजीली यहाँ पर पॉइंट नहीं मिलने वाले यन जॉकिस को। चाहे तो आप इन पर थोड़ा सा ड्रॉप करके रिस्क ले सकते हो, क्योंकि इनके क्रेडिट बहुत ज़्यादा है। अगर बात करेंगे DREAM11 टीम, अभी के लिए यहाँ पर एफ कैंपसो को मैं यहाँ पर गार्ड से ले रहा हूँ, यहाँ से कोई खेलेगा नहीं तो यहाँ पर ए हॉलीडे मुझे बेस्ट पिक मुझे नजर आ रहा है। बाकी सी लेवर्टी को आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो। डब्ल्यू बार्टन जो कि स्टार्ट करेंगे, पीडवाइजर एक बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे। डी सॉबिन सर और यम पोर्टेज जे आर मस्त है वे दोनों को भी यहाँ पर एज ए स्टार्टर करते हुए अच्छा खासा टाइम मिलता है। पी मिला सबको ट्राई कर सकते हो जी एल में। यन जॉकी से यहाँ पर अगर ले पिक करते तो फिर यहाँ पर ये बेस्ट एस पी चॉइस आपको मिल जाएंगे। उसके साथ साथ यम टर्नर यहाँ पर बेस्ट पिक यहाँ से मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर डी मैकडेट को भी यहाँ पर आप ले सकते हो और उसी के साथ साथ अगर यहाँ पर आपको डी मैकडेट को लेना है तो यहाँ पर टी पी डॉइजर को यहाँ पर इजीली ड्रॉप कर सकते हैं, मैं डी मैकडेट को यहाँ से ले सकते हो। बाकी यहाँ पर हो सकता है यहाँ पर पी डॉइजर को जो है तो यहाँ पर टाइम अच्छा खासा मिले और गार्ड की तो डेनवर की तरफ से गार्ड के प्लेयर खेलने रहे तो यहाँ पर पी डॉइजर को टाइम मिलने के यहाँ पर ज़्यादा चांसेस है। लेकिन D मैकडेट लास्ट मैच आज बेंच प्लेयर खेले थे और बेस्ट परफॉर्मेंस आया था। लास्ट के रिसेंटली टू मैचेस में इन्होंने यहाँ पर ट्वेंटी प्लस पॉइंट यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर शूट किए तो बेस्ट पिक यहाँ से आपको मिल जाएंगे। ये मेरे DREAM11 टीम है। अगर इसमें यहाँ पर आपको चेंजेस करना है तो यहाँ पर आप यहाँ पर जेमेरो का ट्राई कर सकते हो, यम ब्रैकडाउन को ट्राई कर सकते हो, जिनका क्रेडिट जो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। अगर उनको यहाँ पर पिक करना है तो यन जॉकिस को यहाँ से आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। बाकी यन जॉकिस का अगर यहाँ से ड्रॉप कर दूंगे तो यहाँ पर दोनों पिक आपके दोनों प्लेयर आपके पास आ जाएंगे। ये हुई सेकंड DREAM11 टीम, जहाँ पर आपको लेना है बस एक प्लेयर पर रिस्क यन जॉकिस पर और उसी के साथ साथ आपको यहाँ पर गार्ड से यहाँ पर दो बेस्ट पिक यहाँ से मिल जाएंगे।
बाकी ये चेंजेस मुझे यहाँ पर सेफ़ लग रहा है। और जो यूनिवर्सल टीम है तो वो हो जाएंगी ऑलमोस्ट यहाँ पर यन जॉकिस के साथ और मैं जा रहा हूँ यहाँ पर यम ब्रॉकडाउन और जे मोरे के साथ, जो कि यहाँ पर बेस्ट गार्ड के प्लेयर है और दोनों भी अच्छे खासे ऐसे पॉइंट यहाँ पर शूट करते हुए आपको दिखेंगे। और एक चेंजेस कर सकते हो जीएल के लिए, यम ब्रॉकडाउन को ड्रॉप करके आप सिलेवर्टी को ट्राई करना है जीएल में। बाकी स्मॉल लीग के लिए ऑलमोस्ट मेरी फाइनल टीम है, अगर कोई चेंजेस होंगे तो वो मैं आपको बता दूंगा। अगर यहाँ पर बात करूँगा एस पी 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 चॉइस की तो यहाँ पर डी सॉबिनसन मेरे लिए यहाँ पर बेस्ट एस पी चॉइस है और उसी के साथ साथ डी मोरे मेरे लिए यहाँ पर बेस्ट पी पी चॉइस है। आप चाहे तो यम ब्रॉकडाउन को भी पी पी ट्राई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ब्रैकडाउन को यहाँ पर ट्राई करना थोड़ा सा रिस्की है और यम टर्नर को ट्राई करना है जीएल में, जो कि यहाँ पर गार्ड से सेंटर से खेलेंगे और लास्ट मैच इनका अच्छा खासा गया है। और सामने होने वाले यम टर्नर के यहाँ पर सामने होने वाले सामने होने वाले सेंटर से यहाँ पर यन जॉकिस और यन जॉकिस के लिए यम टर्नर ही यहाँ पर जो ऐसे प्लेयर यहाँ पर इंडियन पेसर्स की तरफ से जो इनको यहाँ पर स्टॉप करके रख सकते हैं। बाकी यहाँ पर यम टर्नर को अच्छा खासा टाइम मिलने वाला है नो डाउट, क्योंकि यहाँ पर यन जॉकिस को अगर यहाँ पर ब्लॉक करना है तो यम टर्नर से बेटर पिक आपको इंडियन पेसर्स की तरफ से मिलने वाला नहीं। तो यम टर्नर को टाइम बेस्ट मिलेगा, हेड टू हेड मैचेस में भी बेस्ट परफॉर्मेंस आया था। ये चेंजेस कर सकते हो। S P P P choice यहाँ पर बता दिया, डी सॉबिनसन यहाँ पर S P best S P, उसी के साथ साथ जेमोरो यहाँ पर बेस्ट पी पी चॉइस ट्राई करना है यहाँ पर यम टर्नर को बेस्ट, उसी के साथ साथ अल्ट्रा यहाँ पर पी पी चॉइस और उसी के साथ साथ जीएल के लिए बेस्ट पिक आपको मिल जाएंगे यम Turner as a S P P P जो कि सेंटर से खेलेंगे। तो ऑलमोस्ट ये मेरी फाइनल टीम में जो भी चेंजेस होंगे मैं आपको telegram चैनल पर बता दूंगा। अगर कोई चेंजेस नहीं होते तो ये टीम सेव करके रखना, मैं बता दूंगा फाइनल टीम यही है, यही टीम के साथ आप जा सकते हो। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आएगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे telegram चैनल पर।